हेलो फ्रेंड्स मैं डॉक्टर संदेश उपता डेमेटरलिस्ट दोस्तों आज हम बात करेंगे एक फंगल इफेक्शन की बारे में यह होता है टीनिया वर्सी कलर यह दिखिया आपसकी फोटराप देखिए यह वर्सी कलर मेंज किसी भी कलर का हो सकता है यह पिंक भी हो सकता है बाइट भी हो सकता है ब्राउन भी हो सकता है ब्लैक भी हो सकता है operatricum means भेल्स छिलकि की तरह इसे होता है जासे यह acordoी है यह जब लार्मल फंक्रम करेते हैं जब प्रुरे का लग किता है भेला न उक उदी है यह जिले परदह में आता ही यह जिह जाए मरें आता ही बेहिरों कि अ 되면 जाए में प्र kepculis के लिए में दो आता है एकजिला में पाता है सपाम। चैस्ट के ओपर मिल सकता है। बच्चों में फेस के ओपर मिल सकते है। यह और जो लोग बिमार होते हैं, जो इम्म Nahic, और जिन को शुगर की प्रोचिछ होते हैं। या जो बै-डोडिन प्रशन होते हैं। उनके बौड़ी में यह ईक्सेंसी तो अब बात करेंगे इसके बारे में हम किसकी डियाग्नोसिस कैसे बनाते हैं कोई भी डॉक्टर जो इसकिन में काम कर चुके हैं वो इसकी डियाग्नोसिस आराम से बना सकते हैं बस इसको विटिलिगों से हमें differentiate करना होता है और कुछ ऐसे कंडिशन होती हैं जίसे प्रिा सिर फिर्टेरी रोजिया इना दींदु तो इसका ट्रीट्मेंट दोस्तों बहुत एजी है जो फंगस को मारना वह बड़ासान गाम होता है वह एक से दो महीन के दंदर फंगस को पूज तरह से मार सकते हैं लेकिन इसके कलर को वापस आने में इसकिन को देखो दोस्तों अपना कलर बनाने के लिए टाइम चाहिए होता है और वह दो से चार महीने रखते हैं तो फंगस इंफक्शन जो हमारा बहुत जल्दी ठीक हो सकता है लेकिन जो उसकी वाइटनेस होती है वह वापस जाने में टाइम रखता है थोड़ा सा इसमें पेशेंस रखना होता है बस आपको टीटमेंट करना है एक महीने है दो महीने के लिए जब फंगल फक्शन यह इन्फक्शन वाला पार्ट ठीक हो जाए तो हम इसके टीक्मेंट को बंद कर देंगे और जो कलर होता है वो नॉर्मली धीमे धीमे वापस आ सकता है अब इसकी प्रिवेंशन क्या होती है रॉक थाम क्या कर सकते हैं तो इसके लिए हमें नमी से बचना चाहिए जैसे ने बताया है कि यह नमी वाले पार्ट में आता है शुगर वाले प्रेशन में जल्दी आ सकता है या जो इम्मुनो कमणोमाइस प्रेशन होते है उनमें जल्दी आ सकता है जिन लोग को excessive sweating होती है या बहुत sweat आता है तो उनमें इसके चांस सी बहुत जादर जाते हैं तो excessive sweating वाले patients होते हैं उनको powder लगा लगाना चाहिए और बार बार इसको dry कर लेना चाहिए तो shoes में कई रोग के जिसे shoes में आती है तो उन जगहों पर खास जो होती है जहां sweating जाद होती है तो महाँ पर हमें fungus को रोकने के लिए antifungal powder का इस्तमाल करना चाहिए और दूसरी चीज़ होती है कुछ दवाईया खाने की और कुछ दवाईया लगाने की अगर हम यह पूरा treatment properly करते हैं एक से दो महिनी में तो यह completely असानी से ठीक हो सकता है तो दोस्तों यह थी टीनिया वर्सिकल के बारे में सल्हा इसके अलावा भी आप कोई भी दॉलम आती है इस्किन की तो आप हमारे दीवे नंबर पर कॉल कर सकते हैं यह क्लिक पर आके हमसे आप मिल सकते हैं Thank you